हालो एवरिवन वेल्कम अगैन माई यूट्यूब चैनल एंड हैपी रक्षबंदन आज की वीडियो में आपके साथ शेयर करने वाली हूं पेशन के लड्डू की रेसिपी आप देख सकते हैं यह बिल्कुल मार्किट जैसे मार्किट से भी अच्छे बनकर रेडी हुए आप के घर पर यह आप किसे बना सकते हैं इसका टेक्शर आप देख सकते हैं मैं आपको पास से दिखाती हूं इस देखिए कितने अच्छे बनकर रेडी हुए हमारे यह बेसन के लड्डू आई यह फटा-फट से बनाते हैं अपने बेसन के लड्डू यहां पर मैंने 500 ग्राम holding के अच्छे से कडाई में लाकी रोष्ट कर लेंगे सब्सक्राइब करने के लिए मैंने इस अथ का यह आप देखित यह इसकाल अपकर रिफाइंड ओल लिया नॉर्मल ऐ भी यूज़िश कर सकते हैं तो चम्मच मैंने इसमें आ पका यूज कर कर सकते हैं आप चाहों तो इसमें और भी घी add कर सकते हो अगर आपको अपना आपका बेंस ड्राई लग रहा है तो आप इसमें थोड़ा सा घी और अपर सकते हैं अब इसे अच्छे से मिक्स करके इसे हम रोस्ट करेंगे दीमी शेया अजच देज जाए हृमुज पानी में मैंने यलोफूट कलर बेट करके इसमें ढाल दूँमीma, इस से हमारे लड़ु बहुत अच्छे बनेंगे दानिदार सरा लड़ु скаж अच्छे बनेंगे बिलकुल दानिदार आप इसे अच्छे से मिक्स करके हमने रोष्ट कर लेंगे यहां पर हमारा बेसन रोश्ट हो चुका है अब मैं इसे अलेग एक प्रेट में निकाल लूँगी और इसे ठंडा करेंगे हूं हम इसे पूरी तरह से ठंडा कर लेना है चार से पाच छोटी लाइची हमें पीस कर इसमें एड़ करनी है यह देखिए चोटी लाइची का पाउडर में इसमें एड़ कर रही हूं अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और यह मैं इसमें तब मिक्स कर रही हूं जब यह हमारा बेसन बिल्कुल धंडा हो चुका है यह 400 ग्राम सुगर है जिसे मैंने पीस लिया है मिक्सी में अब इसे थोड़ा-थोड़ा करके हम इसमें मिक्स करेंगे आप उतनी शुगर इसमें आट करें जतना मीठा आप पसंद करते हैं यह देखिए मैं थोड़ा-थोड़ा करके मिक्स कर रही हूं कुछ नहीं करना है बस आपको यह सी मिक्स करना है अच्छे सब्सक्राइब कि यह देखिए हमारी लट्टू बनने लगे हैं मैं आपको फिर से दिखाती हूं यह देखिए जितने बड़ा लट्टू आपको बनाना है उतनी कॉंटिटी में आपको लेना है बेसन और धीरे-धीरे से प्रेस करते हुए राउंड राउंड यह देखिए इसली इसका लट्टू बन जाएगा और कितना अच्छा लट्ट लट्टी तो आप इस तरीके से करके बना सकते हैं यह देखिए हमारे लट्टू एक्कम परफेक्ट बन गया है ऐसे हमें अपने सारे लट्टू को बना लेना है जैसे मैंने देखिए बना के रेडी कर लिया चली अब इसका मेक ओवर करते हैं इसे थोड़ा से डेकोरेट कर यह चांदी का वर्ट यह आपको मार्केट में असानी से मिल जाएगा इस तरीके से लेना है और इस तरीके से प्रेस करना है और यह आपके लट्टू पर लग जाएगा इसे हमारे लट्टू बहुत ही अच्छा दिखेगा दिखने में बहुत ही अच्छा लगेगा और यह म प्रीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा लोगों में शेयर करें यह तेखिए कितना प्यूटिबर हमारा लग्डिक बनाया है आप भी जरूर एक बार ट्राइब करें थैंक यू फर वाचिंग